आज बन रहा है gluten free नाश्ता जो हम ज्वार के आटे से बनाएंगे और उसमें चटपटा मसालेदार आलू की स्टफिंग करेंगे और बहुत ही कम तेल में हम इसे तैयार करेंगे। वीडियो पसंद आए तो इसे लाइक एंड शेयर ज़रूर करें और मेरी चैनल पर नए हो तो इसे सब्सक्राइब करना ना भूलें। साथ ही में जो बेल आइकन है उसे दबाएं ताकि मेरे वीडियो के नोटिफिकेशन आपको मिलते रहे। तो सबसे पहले तो हम आलू ले रहे हैं। आलू यहाँ पे मैंने 300 से 400 ग्राम जितना लिया है, उसे हम प्रेशर कुक करके ले लेते हैं। उसके बाद एक कप ज्वार का आटा और एक कप पानी, यानी जितना ज्वार का आटा आप ले रहे हैं उतना ही हमें पानी लेना है। अब ये पानी हम उबालने के लिए रख देंगे। बस इसमें एक उबाल आ जाना चाहिए, बस उतना ही हमें इसे बॉईल करना है। अब मिक्सिंग बाउल में हम ले लेंगे ज्वार का आटा और साथ ही में इसमें मिला देंगे स्वाद अनुसार नमक। मिक्स करके ले लेंगे और फिर इसमें उबला हुआ पानी डाल देंगे। तुरंत ही चम्मच की सहायता से हम इसे मिक्स करके ले लेंगे। हाथों का इस्तेमाल नहीं करेंगे, हमने इसमें गर्म पानी डाला है इसलिए इसलिए अच्छे से हम इसे मिक्स करके ले लेंगे। थोड़े से इसमें गांठें भी नज़र आएंगे, इसे स्मूथली मिक्स नहीं करना है, बस थोड़ा सा मिक्स करके तुरंत ही इसे हम ढक देंगे। इसके जो बाफ है ना, इसके जो इसमें जो स्टीम जो बन रहा है उसी से ये आटा हमें लगाना है। तो हम इसे ढक देंगे करीबन 15 से 20 मिनट तक और उसके बाद हम इसे मिक्स करेंगे। ये देखिए, आप देख सकते हैं ये स्टीम। अब इसे हम मिक्स करके ले लेते हैं। इसे मसलते हुए हम आटा लगा लेंगे। बस ये ध्यान रखना है कि यह आटा हम हैंडल कर सके उतना ठंडा हो गया है। आप देख सकते हैं कि यह आटा हाथों में चिपक रहा है। आगे देखिएगा, यह बिल्कुल भी हमारे हाथों में चिपकेगा नहीं। तो ढककर इसे हम पूरी तरह आटा ठंडा हो जाए तब तक हम मसाला बना कर ले लेते हैं, हमारी स्टफिंग तैयार कर लेते हैं। तो तड़के पैन में मैंने दो टेबलस्पून तेल डाल दिया है, उसमें हम डाल देंगे जीरा और जैसे ही जीरा चटकने लगे हम उसमें डाल देंगे चुटकी भर हींग। अब इसमें हम मिला देंगे एक मीडियम साइज़ का प्याज, दो से तीन हरी मिर्च बारीक कटी हुई, आधा इंच जितना अदरक कद्दूकस किया हुआ और दो से तीन लहसुन की कलियां जिसे फाइनली चॉप करके ले लिया है। तो सभी सामग्री हम इसमें डाल देंगे और प्याज गुलाबी रंग के हो जाए तब इसमें आधा टेबलस्पून हल्दी पाउडर डालकर इसे अच्छे से मिक्स कर लेंगे और गैस ऑफ कर देंगे।
अब आलू को है ना मैंने मैश करके तैयार रखा है, उसमें ये फ्राइड ऑनियंस डाल देंगे। साथ ही में मिला देंगे स्वाद अनुसार नमक, आधा टीस्पून अमचूर पाउडर। अमचूर पाउडर के बदले यहाँ पे आप नींबू का रस भी निचोड़ सकते हैं। तो बस ये मसाले को हम अच्छे से मिक्स करके ले लेते हैं। ये आलू मसाले के बदले आप आपके मन चाह कोई भी स्टफिंग बना सकते हैं। चलिए आलू का मसाला एकदम तैयार है। अब बारी है ज्वार के आटे की। अब ये ज्वार का जो आटा हमने लगाया है, डो जो तैयार किया है, वो पूरी तरह ठंडा हो गया है। अब इसे हम अच्छे से फिर से मसल कर ले लेंगे। अब ये देखिए हल्का हल्का सा ये चिपक रहा है, लेकिन जो पहले मैंने आपको बताया उसमें कुछ ज़्यादा ही चिपक रहा था। अब देखिए हथेलियों में तो ये बिल्कुल भी नहीं चिपक रहा है। तो इसके हम छोटी छोटी लुइयाँ बनाकर ले लेते हैं। हम अप्पे पैन का इस्तेमाल कर रहे हैं तो उस साइज़ का हमें ये लुई बेल कर उसमें स्टफिंग भरकर अप्पे पैन में हम इसे बनाएंगे। ज्वार के आटे को है ना बहुत सॉफ्टली हमें बेलना है, हल्के हाथों से हमें इसे बेलना है, नहीं तो ये टूट सकता है, फट सकता है। तो बहुत ही हल्के हाथों से हम इसे बेलेंगे और ज़रूर होगा तो हमें डस्ट करके भी ले लेना है। ज्वार का आटे का इस्तेमाल करें या गेहूं के आटे का इस्तेमाल करें, डस्ट करके ले लें थोड़ा सा और फिर इसे बेलें। इसे हमें ना ही ज़्यादा मोटा बेलना है ना ही ज़्यादा पतला। बेलने के बाद हम इसमें स्टफिंग भर देंगे, तो करीबन एक टेबलस्पून हम इसमें भर देंगे और फिर इसे अच्छे से सील करके ले लेना है। जैसे मैं आपको बता रही हूँ बस उसी प्रकार बहुत ही आसान है और इजीली बिना टूटे ये सील हो जाएगा। चलिए और एक मैं बेल कर आपको बताती हूँ। कौन कहेगा ये हम ज्वार के आटे से बना रहे हैं। इसकी आप रोटी भी बना सकते हैं। ये जो हमने डो तैयार किया है बस इसका जो प्रोसेस है, इसका जो मेजरमेंट है उसे फॉलो करें तो ये इसी डो से आप इसकी रोटी भी बना सकते हैं। बस इसी प्रकार मैंने ये बॉल्स तैयार कर लिए हैं और साइड बाय साइड मैंने ये अप्पे पैन गरम करके ले लिया है, प्री हीट करके ले लिया है। मैंने इसे पाँच मिनट लो फ्लेम पर प्री हीट करके ले लिया है। अब इसमें थोड़ा-थोड़ा तेल डाल देंगे और जो हमने बॉल्स तैयार किए हैं वो इसमें प्लेस कर देंगे। ढककर दो से तीन मिनट हम इसे लो टू मीडियम फ्लेम पर कुक करके ले लेते हैं। उसके बाद हमें अलटते पलटते हुए इसे पकाना है। आप देख सकते हैं कि ये बढ़िया से बादामी रंग के हो गए हैं। अलटते पलटते हुए हमें इसे पका लेना है। थोड़ा सा तेल डाल देंगे और सुनहरे रंग के ये हो जाए तब तक हम इसे भून लेंगे। और ये देखिए, सुपर डिलीशियस, सुपर हेल्दी ये बॉल्स हमारे तैयार हैं। कितना बढ़िया लग रहे हैं, बहुत ही बढ़िया कलर आया है इसका। चलिए अब इसे हम सर्व करके ले लेते हैं। जो वड़े एकदम से बादामी रंग के हो गए हैं ना, उसे मैंने निकाल दिया है और उसके बदले मैं यहाँ पे फिर से थोड़ा सा तेल डाल रही हूँ और इसमें ये बॉल्स प्लेस कर रही हूँ। और बाकी के जो साइड में है वो पक रहे हैं। थोड़ा सा सुनहरा रंग कम लग रहा था तो उसे मैंने रहने दिया है, उसे भी मैं साथ ही में पका रही हूँ। ये जो इंग्रेडिएंट्स हमने यहाँ पे लिए, जो मेजरमेंट्स मैंने आपको यहाँ पे बताए, उसमें से 16 बॉल्स तैयार हुए हैं ये साइज़ के। तो इसे मैं टोमेटो केचप के साथ सर्व कर रही हूँ, आप आपके मनपसंद डिप के साथ सर्व करें। और ये देखिए बहुत ही बढ़िया बना है, ऊपर से हल्का सा क्रिस्पी है और अंदर से एकदम सॉफ्ट। ट्राई करना तो बनता ही है, जब बनाना है इतना आसान। मिलते हैं अगले recipe के साथ। Till then bye.